नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने YouTube channel DC geography classes में। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचती रहे। <clears throat> तो हम लोगों ने Jharkhand PGT जो 2023 में एग्ज़ाम हुआ तीन तारीख को, उसका हम लोगों ने एक से पचास तक के क्वेश्चंस को देख लिया है। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 51 से आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। ओके, तो जो क्वेश्चन नंबर 51 था इसमें पूछा गया था निम्नलिखित में से कौन सा भारत की भौतिक विशेषताओं का व्यापक रूप से अनुसरण करने वाले तीन भौगोलिक क्षेत्रों में से एक नहीं है। तो इसमें जो ऑप्शन था हिमालय तथा पर्वतों के अन्य समूह, पेनिनसुला शील्ड, अल्पाइन पर्वत, गंगा सिंधु का मैदान। तो ये ऑप्शन नंबर सी जो अल्पाइन पर्वत है, इस तरीके का कोई फिजिकल डिवीज़न इंडिया में नहीं है। हिमालय एक अलग फिजिकल डिवीज़न है, पेनिनसुला शील्ड यानी जो प्रायद्वीपीय भारत है वो है, गंगा सिंधु का मैदान है ये, लेकिन अल्पाइन पर्वत जैसा कोई फिजिकल डिवाइड भारत को नहीं किया गया है। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या है, सी। क्वेश्चन नंबर 52, गंगा ब्रह्मपुत्र महानदी और कृष्णा नदियाँ किस ओर उन्मुख है, यानी किस ओर प्रवाहित हो रही है। काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये सारी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में आके गिरती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 53, निम्न में से कौन सा नदी अपवाह पैटर्न का वैध प्रकार है, यानी जो रिवर का ड्रेनेज पैटर्न है उसका एक वैलिड पूछ रहा है, valid types of drainage pattern. तो <clears throat> डेंड्रिक है इसका, टेरास ट्रेलिस जलायित अपवाह ये भी है, रेडियल ड्रेनेज पैटर्न ये भी है। तो ऑल ऑफ the options, ये सारे विकल्प सही हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से किसने यह परिकल्पना की थी कि भारतीय मानसून चक्र का प्राथमिक कारण भूमि और समुद्र के अलग-अलग ताप प्रभाव थे, यानी जो थर्मल कॉन्सेप्ट जो दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था, तो एडमंड हेली के द्वारा दिया गया था। और यही एडमंड हेली ने पहले बताया था सबसे पहले कि जो स्थल भाग है और जो जल भाग है इसके गर्म होने का जो प्रोसेस, जो ड्यूरेशन है उसमें जो डिफरेंस होता है, अंतर होता है, उसी के कारण भारतीय मानसून एक्टिव होता है। तो ऑप्शन इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 55, कहा जाता है कि भारतीय मानसून ला नीना से प्रभावित होता है, जो कि कहाँ होता है ये, तो प्रशांत महासागर का ये घटना है, एल नीनो ला नीना, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 56, जलीय कृषि की एक विशेष शाखा जिसमें भोजन और अन्य उत्पादों के लिए समुद्र के एक संलग्न हिस्से में या टैंकों, तालाबों या रेसवे में समुद्री जल से भरे जीवों, समुद्री जीवों की खेती शामिल है, को क्या कहा जाता है? तो इसे समुद्री कृषि कहा जाता है, मैरीकल्चर कहा जाता है। ठीक है, जो समुद्र से संबंधित हो, जो जल से संबंधित हो, mariculture. Question number fifty seven, Dravid भाषा, द्रविड़ परिवार की भाषाओं को बोलने वाली भारतीय जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो ये लगभग बीस प्रतिशत है। ये साउथ इंडिया में जो पाए जाते हैं द्रविड़ लोग। ओके, ऑप्शन नंबर बीस का right answer. Question number fifty eight, Bharat ने किस काल में जनसंख्या विस्फोट देखा? यानी भारत में जो जनसंख्या विस्फोट का स्थिति था, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, वो कौन सा था? काफ़ी इजी था, उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ इक्यासी के बीच भारत में बहुत तीव्र गति से जनसंख्या वृद्धि, इसलिए इस ड्यूरेशन को जनसंख्या विस्फोट की स्थिति भी कहा जाता है। Option number C. Question number fifty nine, दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार भारत के भीतर कुल प्रवासियों का लगभग कितना प्रतिशत अंतर्राज्यीय थे, यानी इंटर स्टेट? तो ये ऑप्शन नंबर डी, भारत में जितने भी लोग प्रवास किए उसमें से 88% अंतर्राज्यीय प्रवासी थे। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका क्या हो जाएगा? Right answer. Question number sixty, तेरहवीं शताब्दी में अहोम लोग वर्तमान म्यांमार से ब्रह्मपुत्र घाटी की ओर चले गए। जो अहोम लोग थे वो कहाँ रहते थे? ब्रह्मपुत्र, सॉरी ये म्यांमार में, और यहाँ से ये लोग शिफ्ट करके कहाँ चले गए? ब्रह्मपुत्रा नदी घाटी क्षेत्र में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका right answer. Question number sixty one, पृथ्वी की पपड़ी पर दूसरा सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? तो ये काफ़ी इजी था, सिलिका। सबसे ज़्यादा पूछता तो ऑक्सीजन होता, ठीक है, यहाँ पूछा है दूसरा सबसे प्रचुर मात्रा में, यानी सेकेंड नंबर पे, तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन है, फिर दूसरा सिलिका पाया जाता है। ठीक है, <clears throat> ऑप्शन नंबर बी इसका right answer. Question number sixty two, Meghalaya में बहुत संकीर्ण सुरंगों की खुदाई आमतौर पर केवल तीन चार फीट गहरी, जिसमें श्रमिक कोयला निकालने के लिए प्रवेश करते हैं, खनन के रूप में जाना जाता है। ये देखिए, ये क्लास नाइन्थ का एनसीईआरटी से पूछा गया है। इसको रैट होल कहते हैं, ठीक है, और यहाँ लिखा है राठोल, ये अलग-अलग किताब में लिखा हुआ R A T H O L E, rat hole कहा जाता है इसे, लेकिन यहाँ राठोल लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? करेक्ट।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, जब वायुमंडल में गैसें सूर्य की गर्मी को रोक लेती है तो पृथ्वी पर गर्म होने को क्या कहते हैं? तो ये ग्रीन हाउस इफेक्ट इसको कहा जाता है, ग्रीन हाउस प्रभाव। ऑप्शन नंबर बी इसका right answer. Question number sixty four, Bharat सरकार द्वारा भूमि उपयोग को कितने श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है? तो इसे कुल नौ श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। ठीक। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, हाड़ौती का पठार जो राजस्थान के किस जलवायु प्रदेश उपक्षेत्र में स्थित है? तो जो हाड़ौती है ये राजस्थान में है। अब इसको पूछ रहा है कि किस कृषि जलवायु उपक्षेत्र में स्थित है, तो ये आर्द्र दक्षिण पूर्वी मैदानी भाग का हिस्सा है। ठीक है, आर्द्र दक्षिण पूर्वी यानी जो राजस्थान का दक्षिण पूर्वी भाग है उस क्षेत्र में जो मैदानी क्षेत्र पाया जाता है उसका उप क्षेत्र है। ओके, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Question number fifty nine, fifty, sorry sixty six, निम्नलिखित में से किस उद्योग के लिए भारत सरकार ने लाइसेंस प्राप्त करना अनिवार्य किया है? तो औद्योगिक विस्फोट इसके लिए भी, इलेक्ट्रॉनिक्स एरोस्पेस के लिए भी, रक्षा उपकरण के लिए भी, तंबाकू और सिगार तथा सिगरेट के लिए भी। ठीक है, तो ये सभी विकल्प सही है इसमें, और सरकार ने सभी के लिए लाइसेंस कंपलसरी कर दिया है। आप बिना लाइसेंस का आप औद्योगिक विस्फोट नहीं कर सकते, मतलब विस्फोटक उद्योग नहीं खोल सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक एरो या जो सिक्योरिटी से रिलेटेड जो इंडस्ट्री है उसका आप उत्पादन नहीं कर सकते हैं। तंबाकू और सिगरेट का आप जो व्यापार है वो भी नहीं कर सकते हैं बिना सरकार के लाइसेंस के बिना। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन पूछा गया है, मई 2023 तक भारत निम्नलिखित में से किसे मिनी रत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उपगम उद्यम के रूप में वर्गीकृत किया गया है? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है cotton corpora corporation of India limited. Cotton corporation of India limited को हाल ही में 2023 में इसे क्या किया गया है? मिनी रत्न केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम के रूप में क्लासीफाई किया गया है, अलग किया गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, लुगदी और कागज का निर्माण किस प्रकार से उद्योग से संबंधित है? काफ़ी इजी क्वेश्चन था। फॉरेस्ट बेस्ड जो इंडस्ट्री है उससे रिलेटेड है लुगदी और कागज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन, उच्च मूल्य हल्की और खराब होने वाली वस्तुओं को लंबी दूरी तक किसके द्वारा ले जा सकता है? तो ये रेलवे नहीं होगा, सड़क रोड नहीं होगा, वाटरवेज नहीं होगा बल्कि एयरवेज होगा, वायु मार्ग। जो भी चीज़ें हैं जो काफ़ी कीमती है, बहुत हल्का है और ख़राब होने वाला है और इसको लंबा ट्रैवल करके इसको मार्केट तक ले जाना है, तो हम इसे एयरवेज का उपयोग करके कर सकते हैं। अगर रेलवे से, सड़क मार्ग से या जल मार्ग से ले जाएंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, भारत की पहले पहले रेलवे लाइन तब की बम्बई और थाना के बीच का औपचारिक रूप से उद्घाटन किस वर्ष किया गया था? तो ये भी काफ़ी क्वेश्चन अच्छा था, अठारह सौ तिरपन में, ठीक है, उद्घाटन हुआ था और अठारह सौ चौवन से प्रॉपर चलना प्रारंभ हो गया था, ठीक। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो एन एच फोर्टी फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन का option number B, seventy one का ऑप्शन नंबर बी यानी एन एच फोर्टी फोर सबसे लंबा है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, निम्नलिखित में से किसके पास 2020 तक शेष भारत के साथ रेल सेवा नहीं थी? ये भी क्लास टेंथ का जो सॉरी नाइन्थ का जो ज्योग्राफी का बुक है उससे पूछा गया है। तो जो सिक्किम है ये 2020 तक यहाँ रेल सेवा यानी देश के अन्य हिस्सों से ये रेल सेवा से कनेक्टेड नहीं था सिक्किम, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जो इनलैंड वाटरवेज अथॉरिटी है इसका हेडक्वार्टर्स पूछा है, हेड ऑफिस पूछा है, तो ये कहाँ है? नोएडा में है, Uttar Pradesh. Okay, next question seventy four, किसी राज्य की राजधानी को विभिन्न जिला मुख्यालय से जोड़ने वाली सड़कें आमतौर पर क्या कहलाती हैं? तो ये राज्य का राजमार्ग कहलाती है, यानी स्टेट हाईवे कहलाता है, जो कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट और अलग-अलग कैपिटल्स को जो हेडक्वार्टर्स होता है डिस्ट्रिक्ट का उसको आपस में कनेक्ट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, भारत की निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में से किसमें हेरोड डोमर विकास मॉडल को अपनाया गया था? तो ये पहली पंचवर्षीय योजना थी, ठीक है। जो मॉडल था पहली पंचवर्षीय योजना का वो हेरोड डोमर ने तैयार किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका right answer. Question number seventy six, पूछा गया है कि भारत में अंतिम पंचवर्षीय योजना कौन सी थी? उसके बाद पंचवर्षीय योजना खत्म हो गया, तो अंतिम जो था पंचवर्षीय योजना वो बारहवीं पंचवर्षीय योजना थी, ठीक है। बारहवीं के बाद कोई पंचवर्षीय योजना नहीं हुई, क्यों? क्योंकि योजना आयोग का स्थान कौन लिया है? अब नीति आयोग ने ले लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, केंद्रीकृत अधिवास को किस नाम से जाना जाता है? काफ़ी इजी क्वेश्चन था। जो न्यूक्लिएटेड सेटलमेंट होता है इसे हम लोग कॉम्पैक्ट सेटलमेंट के नाम से भी जानते हैं, यानी सघन अधिवास के नाम से भी जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 78 है, निम्नलिखित में से कौन सा कारक जो अधिवास को प्रभावित कर सकता है? तो जो रिलीफ फीचर है वो भी, सॉइल का क्वालिटी है वो भी, वाटर अवेलेबिलिटी है वो भी, तो ये सारे क्वेश्चंस ऑप्शन सही है, इसलिए सभी विकल्प सही है। Option number D. Question number 79, किस अधिवास में घर, सड़क, रेलवे लाइन, नदी घाटी के किनारे, नहर के किनारे या तटबंध के साथ स्थित होता है? तो किस टाइप का अधिवास जो नदी के किनारे, रेलवे लाइन के किनारे, सड़क के किनारे, नदी घाटी के किनारे स्थित होते हैं, तो इसे हम लोग लीनियर सेटलमेंट पैटर्न कहते हैं। रैखिक अधिवास प्रतिरूप, जो सीधा सीधी रेलवे लाइन के दोनों तरफ, सड़क के दोनों तरफ, नदी घाटी के दोनों तरफ बसे होते हैं, इसको रैखीय अधिवास प्रतिरूप के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 80, निम्नलिखित में से कौन सा शहर नदी के किनारे स्थित नहीं है? तो आगरा, भोपाल, पटना, कोलकाता। आगरा जो है वो यमुना नदी के किनारे, पटना गंगा नदी किनारे, कोलकाता हुगली नदी के किनारे, भोपाल कोई नदी के किनारे स्थित नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका राइट। क्वेश्चन नंबर 81, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का पहला भारतीय विरासत शहर है? तो जो अहमदाबाद है ये सबसे पहला भारतीय विरासत शहर है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 82, निम्नलिखित में से कौन सा परिक्षिप्त अधिवास से संबंधित नहीं है, यानी डिस्पर्स्ड सेटलमेंट से संबंधित नहीं है, जो छितराया हुआ अधिवास होता है। तो यह है कृषि मुख्य व्यवसाय, यानी जो ऐसा क्षेत्र जहाँ का मुख्य ऑक्यूपेशन कृषि हो, तो ऐसे क्षेत्र काफ़ी कॉम्पैक्ट होते हैं, सघन होते हैं। और यहाँ बोला है परिक्षिप्त से संबंधित नहीं है, इसका मतलब ये किससे संबंधित है? ये सघन अधिवास से संबंधित है, कृषि मुख्य व्यवसाय जहाँ होता है। Question number 83, the Grand Canyon जो है वो किस देश में स्थित है? काफ़ी इजी क्वेश्चन था, ये यूएसए में है। Okay, option number D. Question number 84 पूछा गया निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का भूभाग सबसे कम है? काफ़ी पूछा गया था ये इजी क्वेश्चन। जो ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, ये सबसे छोटा महाद्वीप है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 85, कोपेन का वर्गीकरण वार्षिक और मासिक और वर्षण के साथ साथ देसी वनस्पति के औसत मानों पर आधारित है। तो जो औसत वार्षिक और मासिक तापमान है इसके ऊपर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 86, सबसे महत्वपूर्ण कारक जो क्षैतिज तापमान वितरण को प्रभावित करता है किसका वितरण है? तो ये भूमि और जल द्रव्यमान, यानी जो लैंड और वाटर मास है इसके ऊपर ये डिपेंड करता है कि जो हॉरिजॉन्टल जो टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 87, बढ़ती हुई ऊंचाई के साथ बढ़ता हुआ तापमान क्या कहलाता है? तो ये टेम्परेचर इन्वर्जन कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी, तापमान व्युत्क्रमण। जैसे हम लोग नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं तो टेम्परेचर क्या होता है, कम होता जाता है, इसको हम लोग नॉर्मल कंडीशन मानते हैं। लेकिन नीचे से अगर ऊपर जाते टेम्परेचर बढ़ रहा है तब ये इन्वर्स हो जाता है, यानी व्युत्क्रम हो जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका right answer. Question number 88, mass wasting का एक प्रकार है जो कि गुरुत्वाकर्षण के प्रत्यक्ष प्रभाव के तहत मिट्टी और चट्टान के किसी भी ढलान के नीचे की गति को दर्शाता है। तो ये क्या कहलाता है? भूस्खलन, जिसको हम लोग लैंडस्लाइड कहते हैं। इसमें क्या होता है, ग्रेविटी का ही खेल होता है। ग्रेविटी के कारण ही जो पर्वत या पर्वतीय क्षेत्र है वहाँ भूस्खलन की स्थिति देखी जाती है। Option number A. 89, वैश्विक आधार पर मृदा अवक्रमण मुख्य रूप से किसके कारण होता है? अत्यधिक चराई के कारण होता है, बिल्कुल होता है। अत्यधिक कृषि गतिविधियों के कारण होता है, बिल्कुल होता है। वनोन्मूलन के कारण होता है, बिल्कुल होता है। तो सारा ऑप्शन इसमें करेक्ट है, सभी विकल्प सही है। ये भी क्लास टेंथ के एनसीईआरटी से लिया गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 90, वाष्पोत्सर्जन के माध्यम से नमी के नुकसान को संरक्षित करने के लिए कौन एक विशेष मौसम में अपने पत्ते गिराते हैं? तो जो पर्णपाती वन है, जो डेसिडुअस फॉरेस्ट है, ये क्या करते हैं, अपने पत्ते को गिरा देते हैं। ठीक है, जो वाष्पोत्सर्जन होता है उससे नुकसान को बचाने के लिए। अगर पेड़ जो पर्णपाती वन है अगर ये अपने पत्ते नहीं गिराते तो ये सूख जाते हैं। ठीक है, इसलिए पेड़ पौधा सूखने से बचने के लिए अपने पत्ते को ये गिरा देते हैं। Option number C. Question number 91, किसमें वाष्पीकरण तब होती है जब सूरज की रोशनी पानी की सतह को गर्म करती है? तो जल चक्र, नाइट्रोजन चक्र, भौगोलिक चक्र या अपरदन चक्र। तो जो जल चक्र है ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था। जो जल चक्र है ये वाष्पीकरण इसमें तब होता है जब सूर्य की रोशनी पानी के सतह को गर्म करेगा। ठीक है, option number A. Question number 92, महासागरीय जल के नियमित ऊपर से उठकर ऊपर उठने और गिरने को क्या कहते हैं? तो इसको टाइड कहते हैं, यानी ज्वार कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? Tide. Next question, question number 93, तट के समानांतर भित्तियां लेकिन उसमें चौड़ी गहरी लैगून द्वारा अलग की गई क्या कहलाती है? ये बैरियर रीफ कहलाती है। जो बैरियर रीफ होती है, जो बैरियर रीफ होते हैं, ये क्या करते हैं? जो समुद्र का तट है उसके समानांतर चलते हैं, ठीक। और ये जो लगून है उसके द्वारा ये अलग किया जाता है, यानी समुद्र तट और समुद्र के बीच एक लगून होता है, उसके द्वारा ये अलग रहता है, इसको हम लोग बैरियर रीफ कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, निम्नलिखित में से कौन सी आर्थिक गतिविधि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता? तो कृषि आता है, बिल्कुल, परिवहन आता है, निर्माण, बिजली। इसमें पूछा कौन इनमें से कौन सी आर्थिक गतिविधि प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो प्राथमिक में कृषि, ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? Right answer. Question number 95, Ruhr क्षेत्र निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये हम लोग जानते हैं कि रूर बेसिन दर, जो जर्मनी है वहाँ से, वहाँ भी एक रूर क्षेत्र है, उसी के नाम पे इसका नाम पड़ा है रूर बेसिन, जो कि भारत में झारखंड को कहा जाता है, ठीक है, रूर प्रदेश। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96, कृषि स्थान का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? जो एग्रीकल्चरल लोकेशन से रिलेटेड थ्योरी है वो कौन दिए थे? तो ये वॉन थुने ने दिए हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर 97, किसी देश की आर्थिक वृद्धि को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि सबसे उपयुक्त होगी? शुद्ध आय विधि, सॉरी, शुद्ध राष्ट्रीय आय, सकल घरेलू उत्पाद, शुद्ध राष्ट्रीय सेवा, सकल पूंजी निर्माण। यहाँ पूछा जा रहा है कि किसी भी देश का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, इकोनॉमिक जो ग्रोथ है, वो किससे नापते हैं? तो ये जीडीपी से नापते हैं ना, ये जीडी जीडीपी से नापते हैं, यानी सकल घरेलू उत्पाद जो होता है, ऑप्शन नंबर बी। किसी भी देश का डेवलपमेंट का जो लेवल होता है हम लोग जीडीपी से मेजर करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 98, पशुपालन शब्द किससे संबंधित है? ग्रामीण वानिकी, खानाबदोश चरवाहा, पशुओं का पालन पोषण या संयुक्त वन प्रबंधन। तो जो पशुपालन शब्द है, जो रैंचिंग है, ये एनिमल्स यानी पशु, पशुओं का जो पालन पोषण है उससे संबंधित है, ठीक है, option number C. Question number ninety nine, सभी पौधे, जानवर और अन्य जीव जो किसी भी जलवायु क्षेत्र में एक विशिष्ट प्राकृतिक समुदाय बनाते हैं क्या कहलाते हैं? ये बायोम कहलाता है। ओके, क्या कहलाता है? बायोम कहलाता है। बायोनीट नहीं, जय आवर्धन नहीं, बायोलॉजिकल इकोसिस्टम नहीं, बल्कि ये क्या कहलाता है? बायोम। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, आज का लास्ट प्रश्न पूछा गया, वह प्राकृतिक स्थान जहाँ जीवों या जीवों के समुदाय रहते हैं उसे क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? अभी बताए थे जस्ट, जैव क्षेत्र यानी बायोम। ओके, तो ये था आज का हमारा पूरे पचास प्रश्न। अब नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम लोग एक वन हंड्रेड वन से वन हंड्रेड फिफ्टी तक के क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए, थैंक यू सो मच, मिलते हैं फिर से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।